Tabassum Fatima Hashmi, जिन्हें आमतौर पर Tabu के नाम से जाना जाता है, एक शानदार भारतीय अभिनेत्री हैं जिनकी प्रतिभा सीमाओं से परे है। 4 नवंबर 1971 को जन्मी, उन्होंने फिल्म उद्योग में एक महत्वपूर्ण छाप छोड़ी है, मुख्य रूप से Hindi cinema में, साथ ही Telugu, Tamil और अंग्रेजी फिल्मों में भी अपनी छाप छोड़ी है। Tabu को व्यापक रूप से Hindi cinema के क्षेत्र में सबसे निपुण अभिनेत्रियों में से एक माना जाता है, जिन्होंने मुख्यधारा और स्वतंत्र सिनेमा दोनों में फैली विभिन्न प्रकार की फिल्मों में असंख्य पात्रों, विशेष रूप से परेशान महिलाओं को चित्रित किया है। उनकी असाधारण अभिनय क्षमता ने उन्हें कई प्रतिष्ठित पुरस्कार और प्रशंसाएं दिलाईं, जिससे वह भारतीय फिल्म बिरादरी में एक अत्यधिक सम्मानित व्यक्ति बन गईं। Tabu ने कम उम्र में अपनी अभिनय यात्रा शुरू की। उन्होंने 1985 में Dev Anand की फिल्म Hum Naujawan से अपनी शुरुआत की। जैसे जैसे वह उद्योग में परिपक्व हुई, उन्हें Telugu फिल्म कुली नंबर एक में अपनी पहली प्रमुख भूमिका मिली। उन्नीस सौ इक्यानवे में वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे उनके करियर में एक महत्वपूर्ण मोड़ साबित हुआ, क्योंकि उन्हें हिंदी एक्शन ड्रामा विजयपथ में उनकी भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण का फिल्मफेयर पुरस्कार मिला। Tabu की असाधारण प्रतिभा तब चमकी जब उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में राजनीतिक थ्रिलर माचिस में पंजाब उग्रवाद से प्रभावित एक युवा महिला की आकर्षक भूमिका के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार जीता। 1990 के दशक के दौरान Tabu ने अपने बहुमुखी अभिनय कौशल से दर्शकों को मंत्रमुग्ध करना जारी रखा। उन्होंने निन्ने पेलाडाटा, कधल देशम, साजन चले ससुराल और जीत जैसी फिल्मों में उल्लेखनीय प्रदर्शन किया, जिनमें से सभी व्यावसायिक रूप से सफल रहीं। उनका करियर विरासत उन्नीस सौ सत्तानवे, हू तू तू उन्नीस सौ निन्यानवे और अस्तित्व 2000 जैसी फिल्मों में प्रभावशाली भूमिकाओं के साथ नई ऊंचाइयों पर पहुंच गया, जिसके लिए उन्हें फिल्मफेयर क्रिटिक्स अवार्ड मिला। Tabu की उल्लेखनीय अभिनय क्षमताओं को चांदनी बार 2001 में और अधिक उजागर किया गया, एक ऐसी फिल्म जिसने उन्हें दूसरा राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार दिलाया, जिससे एक पावरहाउस कलाकार के रूप में उनकी स्थिति मजबूत हुई। अंतर्राष्ट्रीय सिनेमा में Tabu का प्रवेश द नेमसेक 2006 और लाइफ ऑफ पाई 2012 में उनकी भूमिकाओं के साथ शुरू हुआ, जिन्होंने वैश्विक मंच पर अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया। अपने अंतर्राष्ट्रीय उद्यमों के बावजूद उन्होंने भारतीय फिल्म उद्योग में असाधारण प्रदर्शन करना जारी रखा। 2015 में Tabu ने समीक्षकों द्वारा प्रशंसित फिल्म दृश्यम से अपार व्यावसायिक सफलता हासिल की।
इसके बाद उन्होंने गोलमाल अगेन 2017, अंधाधुन 2018, दे दे प्यार दे 2019, अला वैकुंठपुरमुलु 2020, दृश्यम 2 इंच 2022 जैसी ब्लॉकबस्टर हिट फिल्मों के साथ एक अमिट छाप छोड़ी और भूल भुलैया 2 इंच 2022। इन फिल्मों में उनके उत्कृष्ट अभिनय के कारण उन्हें पांचवां फिल्म फेयर क्रिटिक्स अवार्ड मिला, जिससे एक अभूतपूर्व अभिनेत्री के रूप में उनकी प्रतिष्ठा मजबूत हुई। अपनी व्यावसायिक सफलताओं के अलावा Tabu ने इरुवर उन्नीस सौ सत्तानवे, बॉर्डर उन्नीस सौ सत्तानवे, बीवी नंबर एक उन्नीस सौ निन्यानवे, हम साथ साथ हैं सहित कई समीक्षकों द्वारा प्रशंसित फिल्मों में सिल्वर स्क्रीन पर काम किया है। उन्नीस सौ निन्यानवे, कंडुकोंडैन कंडुकोंडैन 2000 और हेरा फेरी 2000। उन्हें मकबूल 2004 और चीनी कम 2007 जैसी फिल्मों में उनकी भूमिकाओं के लिए व्यापक प्रशंसा मिली, जिसके बाद उन्हें रिकॉर्ड चौथा फिल्म फेयर क्रिटिक्स अवार्ड मिला। हैदर 2014 में उनके असाधारण प्रदर्शन को न केवल आलोचनात्मक प्रशंसा मिली, बल्कि उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री का प्रतिष्ठित फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिला। सिनेमा की दुनिया में उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए Tabu को 2011 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया, जो भारत के सर्वोच्च नागरिक सम्मानों में से एक है। उनकी प्रतिभा, बहुमुखी प्रतिभा और विविध किरदारों में जान फूंकने की क्षमता ने उन्हें फिल्म उद्योग में एक सच्चे आइकन के रूप में स्थापित किया है। Tabu की विरासत महत्वाकांक्षी अभिनेताओं को प्रेरित करती है और दुनिया भर के दर्शकों को मंत्रमुग्ध करती है, जिससे वह सिनेमाई ब्रह्मांड में एक कालातीत सितारा बन जाती हैं।